दोस्तों स्वागत आप सब का इंडिया अन्मोर में फेंटेसिक क्रिकेट करो यूट्यूब चैनल पर कैस क्रिकेट में काफी दुनों के बाद आज कुछ बड़ा देखने के बिल रहा है IPL के बाद मैच बंद हो गेते लेकिन आज PSL वापे स्टार्ट हो रहा है PSL का पंदरवा मैच आज रात साड़े नो बजे लाहर और इसलाबाद के बीच में खरया आएगा तो हम यहाँ पर बात करेंगे इस मैच के बारे में कि आज दोनों ही टीमें जब मैदान में उतरेंगी तो कौन सी टीम इस मैच को जीतरे वाली है और साथ ही साथ आपको एस चीज बता दू जिस तरीके से आप IPL में विन कर रहे थे आप PSL में उससे 2-3 गुना जादा विन करोगे क्योंकि हमारा जो रेशो रहा है PSL में विन करने का गजब का रहा है बहुत ज़्यादा विनिंग्स होती है PSL में तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट करोंगा प्लीज यह जो वीडियो है 18-20 मिनट का वीडियो होगा अगर आपने पूरा देख लिए तो गरंटीड बोलता हूं कि आप अच्छा हासा अमाउंट इस मैच में जीतने वाले हो तो उम्मीद करता हूं सब लोग पूरा वीडियो देखेंगे और काफी दुनों के बाद बापसी हुई है दोस्तों तो प्लीज थोड़ा सा प्यार दिखा दीजी वीडियो को लाइक कर दीजे गाइस लाइक से यादा है जुन्होंने इस वीडियो को सबसे पहरे लाइक औ और 10,000 पर ले जाना है अब यह आप कैसे विन करोगे देखिए जो आप नीचे सबस्क्राइब को बटन देखेंगे हो सबसे पहले तो उसको दबादीजे साथ में बैल आइकोन दबादीजे और वीडियो को लाइक कर दीजे अब देखिए सबस्क्राइब और बैल आइकोन किया और 10,000 पर विन कर लिए तो कितना आसान है उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को सबस्क्राइब कर लिया होगा और बैल आइकोन भी देखा दिया होगा तो इस बात कर लेते हैं इस मैच के बारे में और एक चीज़ और आपको बदा दू यह 10,000 पर जो आपने विन क करने और 50,000 पर बिन कर लेने तो का इस बात कर लेते हैं मैच के बारे में अब मैच के अगर बात करें तो लाहो और इसलाबाद के बीच में मैच है और आज रात को साड़े 9 बजे मैच के लाएगा अब गाइस अगर हम बात करें अब तक आपको बताए कि यह PSL दोबारा स् तो दोनों ही टीमों का फोंश काफी अच्छा है और दोनों ही टीमों तीसरे और चौथे निम्बर पर बनी हुई है तो दोनों ही टीमों से एक अच्छे मुकावली के मुभीद कर सकते हैं गाइस अगर आप PSL में कुछ बड़ा विल करना चाहते हो तो एक चीज़ आपको जादू आप my love circle को अभी के अभी install कर लीजेगा इस वीडियो को देखने के बाद लिंक मेंने description में दे रखा है comment section में दे रखा है अब install करने का और sign up करने का benefit क्या है जैसे ही आप sign up करते हो my love circle को और आप पहला amount deposit करते हो कोई भी amount आपको 20% extra cash मिल जाता है extra cash का मतलब bonus नहीं होता है bonus को आप limited यूज कर सकते हो extra cash का मतलब आपका real पैसा जिसको आप कितना भी चाहो यूज कर सकते हो तो मान लीजा आपने 1000 रुपी डिपोश्ट किये तो आपको 1200 रुपे wallet मिल जाएगा तो उम्मीद करता हूँ आप इस चीज का जरूर benefit रहेंगे क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ my 11 circle दे रहा है 20% extra cash और कोई नहीं दे रहा सभी लोग bonus देते हैं यह लोग extra cash देते हैं तो इस वीडियो के देखने के बाद आप इस्टॉर कर ली जागा और एक चीज और आपको बता दूँ अनली माई 11 circle पे लीडर बोर्ड चल रहा है जिसमें सायद PSL के 12-13 मैच बचे हुए हैं तो अगर आप माई 11 circle पे खेलता हो यह मैच बचे हुए तो आपको लीडर बोर्ड में फर्स्ट रैंग पर आने पर एक करोड रुपे मिलेंगे एक करोड कुछ भी नहीं करना नॉर्मल ली खेलते रहना एक करोड रुपे आप जीच जाओगे तो इस बात कर लेते हैं मैच के बारे में सेख जाध स्टेडिम अबुदावी मैच के लाएगा और वेदर की बात करता बहुत ही जादा गर्मी है बहुत जादा और उसके बा पर बात करें तो इंट्रेस्टिंग वाली टीम ने बाइच जीते हैं और इंट्रेस्टिंग यहां पर खेला गया था ऑक्टूबर नॉंबर में उसमें जो आखरी के साथ मैच थे साथ मैसे च्छे मैंच लगातार फिलडिंग वाली टीम ने बिन किया थे हैं लगातार टू जोगाए दिल्ली की की build कीम ने वह जीता आपको simple ता guess करना ही कि यार फखर कर सकता है आज अग्जेक्ट बताना है अगर 15 बना रहा है तो आपको 15 ही बताना है 15 16 नहीं बताना आप देखोगे यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर बन जाता है 170 को बहुत बार स्कोर बनाएं आप देख सकते हो जायतर स्कोर 170 के उपर बनाएं तो 170 160 के आसपा से आपर टोटल होना चाहिए अब आखरी के मैंच आप देख लिजिए अफगानिस्तान और जिंबावी की टीम ने आपर आखरी के तीन बनाएं पहले में जादा इस चलते है पेसर चलते हैं और यह हकीकत है अब काई सिहां पर देखो के बंगलादेस को नो विकेट में पेसर को च्छे विकेट मिले हैं अब 9 जालवा रहा होगा इसमें इसमें भी अफगानिस्तान की टीम ने से मैच जीता है और बड़ा स्कोर बना है इसमें फिर से 198 और इसको भी अड़ता लिसन से विन किया है इसमें आप देखो कि पेसर्स को छे नौव विकेट मिलें इस प्लर्स को सिर्फ दो विकेट में तो यह चीज आपने याद रखी आप टीम बना रहे होगे अब गाईस आगे हम बात कर लेते हैं टोडल विकेट जो यहां पर गिरें हैं पिछले चार मैचे में तो आपको पता है कि जिंबावे और अफ़कौनिस् जीते हैं मतलब कि इसलाबाद की टीम हर बार आउए लगें लाहोर की टीम पर और पिछले चार मेंच के ले दोनी टीम की बीच में हर मैच इसलाबाद की टीम बन्वाइख 74 और इसम आसिफ शदाव जफ़र शदाव आपको हर मैच में करते हूं दिखेंगे तो बालिंग मे ये दो इंपॉर्टेंट बॉलर ने इस चींके और इतर से देखें श्यादाव डूर्विकेट यह आप को लगता पहुंक करते हुँप दिखेंगे हफीज हो गये शाहिन रौफ और इस आपके फखर कभी पहुंक करते हुआ दिखेंगे कभी आपको यह पर पहुंक करते ट्विकेट और फखर 65 और शोय लगतर 37 अब इस यह कुछ इंपोर्टन प्लेयर थे जिनका पिछले कुछ मैसिस का पहुमेंस रहा है है अब इधर हम देख लेते हैं जो स्कौर्ड है आपको बता है कि PSL खेला जा रहा रहा था स्टार्टिंग में इस साल के बीच में रुख गया अब फिर दोबारा स्टार्ट हुआ है तो कुछ या तो मजबूरी से नहीं आ रहे हैं या फिर इंजार्ड है या फिर अपनी टीम के लिए खेल रहे हैं तो कौन से प्लेयर ऐसे हैं जो बाहर हुए और उनकी यह पर किन प् लगबग हुबहु ऐसे ही प्लेयर को शामिल किया गया जैसे की आउट में तो टीम पर मेरे साबसे कोई ज्यादा फराकर नहीं पड़ेगा अच्छे प्लेयर से कलम फरकुसन टीम डेविड बहुत चे प्लेयर हैं और ऑल लूंडर में जैंस फॉकनर और शीको प्रिसन ना क सब्सक्राइब हाई हाड ही थोड़ा सा लेट आता है बैटिंगे लिए बट बहुत स्पीड से बनाते हैं इदर आपके सुल्तान अमद है लेफ्ट आम और्टोडोक्स हैं और ये साओधी अरेबिया के प्लेयर हैं कत्र कुवेट के लिए खेल चुके बट इनको चांस मेरे खेलते हों दिलबर को जगह नहीं मिलेगी बट दिलबर का अते हैं तो आप इन बट करोंड़ कर ना काफी एच्छे फॉर्म में थे त्रासी रन बयासी रन तीन मैंच में दो बार एटी के पार आरिश्ट रहूफ जिंबावे के चार विकेट और इसके राव साउथ अफ्रिका के ठीक ठाक था बाकी आगे हम देखें मौहमद हफीज भाई ये जिंबावे के अगे फ्लॉफ थे साउथ अफ्री लगबग फ्लॉफ और जिसान अशरभाफ देखिए काफी अच्छा मतलब ठीक है नैशनल कप है यार उतने ज्यादा पॉमस भी नहीं है उतना अच्छा पॉमस नहीं है एक बार जरूर बनाए बाकि उसके लावा एक भी बार 21 से ज्यादा नहीं बना पाए पिछले पांच इसके लाव के सलमाना आगा है तो सलमाना आगा आगा्व साल्मेज में पुछले प्छले प्यूसके पहले जीरो साथ रण जिरो विकेट नैशनल कप में और मम्मध फैजान राइट व्लोप में इनके बारे में ज्यादा बताने की जूरहत नहीं है पिछला इन वाई नहीं केल आए 26 रन जीरो विकेट एक विकेट दो विकेट तीन विकेट बंदा हर मेंच में पहुम करता है चाहिए तो बैट से चाहिए तो बहुत बहुत अच्छा कहलते हैं और एहमद दानियाल एहमद इनके लिए अगर दानियाल खेलते हैं तो फिर आपके दिलबर बाहर हो सकते हैं मेरे इसाब से दिलबर को खेलाना चाहिए बाकि देखते हैं क्या हो सकते हैं आपका सेकंड कोस्टिन आपको बताएं आपको पूछ लिया इस स्टार्टिंग में 50,000 के लिए सेकंड कोस्टिन है कि शादाब खान जो पाकिस्तान के हैं वो इस मैच में माई 11 सर्कल जिसके मैं आपको स्टार्टिंग बता था माई लें सर्कल पर कितने पॉइंट देने वाले हैं आपको बताएं तो आप जाकर के माई लें सर्कल पहले इस्टार कर लिजेगा वहां के स्टार्टिंग में पूछा यह वाला आपने वीडियो के लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में जाके यह हैश्टाग यूज करते हुए आंसर कर दे रहे हैं और एक्जक्ट नमबर बताने आपने ऐसा नहीं कि आपने बता दिया पंद्रा सोला पॉइंट देगा पंद्रा प्रों उमर अमीन बेंडन किंग और मॉहमंद अखिलाक को शामिल किया गया इस त्रीम को थोड़ा सा लॉस हुआ है अलेक्स हैल्स हाड हीटर फिलिप साल्ट हाड हाड हीटर बैस्मान लविस बहुत यह अच्छ वाल रूंडर तो इनकी जगह उस्मान खाजा कॉल मुलोड ठीक है बाकी यह वाले प्लेयर मेरे हिसाब से यह जगह फिल नहीं करते हैं शदाब खान क्याप्टर अपनी टीम के और यह जा तो बैटिंग में बॉलिंग में आपको श्टार्टिंग मताया अपने पॉइंट देगे जाते हैं इदर आपको उस्मान खाजा है इनसे हर एक पॉइंट देगे जाएंगे नहीं करेंगे थोड़ा कम देगे जाएंगे बिन खेलेंगे तो ऑपनिंग करेंगे दो खेलेंगे नहीं और इनका ठीक रहा था सीपियल में पिछले जो तीन मैंस करें रगाता फ्लोप रहे थे बाकी इसके लाब मुहम्मंद अखलाक कुछ ख करता है बट इसको बहुत लेट आता है बैटिंग के लिए और बॉलिंग भी बहुत कम मिलती है मुहम्मद मुसा बहुत ही अच्छे आप टीम में रख सकते हो हाला कि अभी तक अपने आपको साबित नहीं कर पाएं अंडर 19 में काफी चकेलते हैं आसिफ अली का देखिए आ अब हसन आली को देखिए ये बंदा इसको आप जिंबा पर क्या लालो इसको साउथ अफरिका के लालो इसको प्यसल में खेला लो हर जेगह विकट निकाल रहा है अब इंडिया क्या लेका मोंका नहीं मिल रहा बाकी असल परिक्ष्छा तो इंडिया क्या वहीं आप मौमद भाई इसके लावा आप देखें एहमद सफी तीन मैंच के लिए तीन मैंच में चार में पीएसल में 2020 में अली खान ये यूए यूएस से की प्लेर है और इन्होंने सीपियर के ला हुआ में काफी अच्छा का जगा मिल जाती है और इन्हों पहुं भी ठीक्टा क्या है चार में पांच में निकाले उमर अमीन ने ज्यादा कुछ किया रही है और आपके फवाद आवद ने भी कुछ जादा किया रही है अब गाइस बात कर लेता है हम पिलेंग लाएं के बारे में उसमान खा जाए इनमें से कोई एक आपनिंग करेगा हो सकता है दोनों आपनिंग कर लें को डाउन किया जाए बैटिंग में उस बात करें हम आगे यहां पर दोनों ही टीम्स की तरफ से जब हैड टो हैड मैंसे वे तो रन किसने ज्यादा बनाए है फखर जमांद एक सो एक ऐसी आसिप 156 शटाब 138 इफ्तिकार 125 तॉफ तरीके शटाब का नाम है अक्तर का नाम है ठीक है और इसके आप आसिफ का नाम है मतलब कि शदाप PSL के बेस्ट और उन्रस में से एक है शाहिन अफरीदी पांच विगेट जफर गोर ते विगेट अब गाइस बात कर लेते हैं हम यहाँ पर की बटल स्कीम की बटल में आपको बदा दूँ इधर आपको सिर्फ एक ही दिखेगा वह राशिद वर्सिज मुन्र मुन्रो जब जब राशिद के बैटिंग करते हैं तो परिशान होते हैं 42 बाल में तीन बार आउट किया है सिर्फ 24 रन खर्च करके मतलब कि कि इस ट्राइक रहा है लगबग 50 के स्ट्राइक रैट से रिमना है तीन बार अपने विगेट दिया है मुन्रो ने राशिद के अब गाइस हम बात कर लेते हैं हमारी टीम के बारे में जो इस मैच के हमारी टीम होगी माईलयम सरकल पर जो मैंने अभी तक मेरी फाइनल टीम रही है उसमें मैं रॉहिल नजीर को विकेट कीपर ले रहा हूँ आप बैंट डंग को ले सकते हो ठीक है मैं फिलाल रॉहिल टीम हो यही है जिसमें आप देखो के मौहमद अफीज शादाब खान फाहीम अश्रफ है बॉलिंग में शाहिन अफृदी हारी स्राव अली और राशिद खान यह मेरे चार टॉप बॉलर्स हैं अब फाहीम की जगह पर एक एक्ष्ट्रा प्रोपर बॉलर्स कर सकते हो बाग खुरूब बिन करता हूं वह आपको सिर्फ और सिर्फ टेलेग्राम पर बिलेगी तो वीडियो का लाइक करिए और डिस्क्रिप्शन पर टेलेग्राम का लिंग कर लिए पांच लाग से ज्यादा लोग जुड़ों में जिनको रोज आना रेगुलर टीम मिल रही है तो आप आपको बताऊंगे कैसे आप इस मैच में ग्रेंड लीक विन करोगें तो इस वीडियो में तरहीं उम्मीद करते हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा और पसंद आदे प्लीस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें धरन्यवाद